हेलो दोस्तों, Hindustan Unilever quarter फोर नतीजे आए हुए हैं। कैसे नतीजे आए हुए हैं, डिविडेंड कितना उन्होंने डिक्लेयर किया है उसके बारे में बात करेंगे, और साथ साथ एफएमसीजी कंपनीज में क्या ट्रेंड चल रहा है उसके बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट डेटा है, और जो दूसरे भी जो बहुत सारे रिजल्ट्स आने वाले हैं एफएमसीजी कंपनी, चाहे वो मैरिको हो, डाबर हो, गोदरेज हो, तो आपको इन सब डेटा से आपको मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिलेगी। लेकिन सबसे पहले डिविडेंड की बात कर लेते हैं। तो फाइनल डिविडेंड उन्नीस रुपया, नाइन रुपीस का HUL ने, Hindustan unilever ने डिक्लेयर किया है। तो पिछले साल सेवनटीन रुपीस का डिविडेंड था, तो डिविडेंड अगर आप देखेंगे ईयर ऑन ईयर बढ़ा है। और इससे पहले ऑलरेडी जो पुराने शेयर होल्डर्स हैं तो उनको फिफ्टीन रुपीस का इंटरिम डिविडेंड मिल गया था जो उन्होंने डिक्लेयर किया हुआ था। तो फोर्टीन से फिफ्टीन रुपीस का, तो टोटल पूरे साल में थर्टी फोर रुपीस का डिविडेंड आ रहा है। अब ये जो उन्नीस रुपए का जो डिविडेंड है, इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं वो आई नहीं है। एक्स डेट जो है, रिकॉर्ड डेट, पेमेंट डेट, वो जैसे ही आ जाएगी हम आपको शेयर कर देंगे। अब पिछले साल आप देखेंगे तो एक स्पेशल डिविडेंड भी था, जो इस साल कोई स्पेशल डिविडेंड नहीं है। तो टोटल फोर्टी रुपीज फाइव फिफ्टी पैसा का टोटल डिविडेंड था और इस बार थर्टी फोर रुपीज है। लेकिन आप ईयर ऑन ईयर कंपेयर करें फाइनल डिविडेंड पिछले साल और इस साल में, तो डिविडेंड दो रुपया बढ़ा है और अभी जो डिविडेंड है वो नाइनटीन रुपीज डिविडेंड है। अब रिजल्ट, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ग्रोथ हो रहा है या नहीं, सेल्स हो रहा है या नहीं। तो देखिए सेल्स आप देख सकते हैं क्वार्टर में 13,190 करोड़ की हुई है, जो कि पिछले साल जनवरी से मार्च 2021 के साथ कंपेयर करें तो 10% का ग्रोथ है। तो सेल्स में ग्रोथ हुआ, लेकिन मार्केट्स देखना चाह रही है और मार्केट्स इसको पॉजिटिवली लेगी या नहीं, वो है एबिटडा मार्जिन। ये 24.6% है, जो कि क्योंकि देखिए सेल्स तो आपने कर दिया, लेकिन आपके खर्चे भी हैं, चीजों को बनाने के खर्चे हैं, एम्प्लॉइज के खर्चे हैं, बाकी सब खर्चे हैं, तो उसके बाद कंपनी कमाती कितना है, चाहे वो इंटरेस्ट है, डेप्रिसिएशन है, टैक्सेस है, उससे पहले क्या कमाती है, वो 3245 करोड़ है। तो 24.6% मार्जिन है, जो कि 20 बेसिस पॉइंट मार्जिन कम हुआ है, लेकिन ये एक्सपेक्टेड भी था। ये एक्सपेक्टेड क्यों था ये भी मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। तो ये एक, एक इंपॉर्टेंट चीज है, 24.6%, तो ये एक चीज है। अब इसको मार्केट पॉजिटिवली लेगी या नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा देखना। टोटल प्रॉफिट देखेंगे 2327 करोड़ है, जो कि पिछले साल के मुकाबले 9% ज्यादा हुआ है। अब यहां पर क्या इश्यूज है अगर आप HUL के बारे में देख रहे हैं, सबसे पहला, जब HUL products बनाती है तो प्रोडक्ट बनाने के लिए भी उनको चीजें चाहिए, तो इन्फ्लेशंस उनको भी इम्पैक्ट कर रहा है। दूसरी जगह में जो जो डिमांड साइड है, जो जो लोग हैं, आप हम, जो हम प्रोडक्ट कंज्यूम करते हैं, तो कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन की वजह से हमारी भी पॉकेट्स थोड़ी सी श्रिंक हो गई है, तो वॉल्यूम भी नहीं बढ़ रहे हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट चैलेंज है। तो इन्फ्लेशन को वो धीरे धीरे वो सिक्वेंशियली टैकल करने की कोशिश कर रहे हैं और बाकी ब्रांड में वो धीरे धीरे एफएमसीजी मार्केट में अपना ग्रो करने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी चीज जो मैंने बताया कि क्यों मार्जिन्स जो है थोड़ा सा कम हुए हैं, वो इन्फ्लेशन। देखिए कोई भी एक प्रोडक्ट है तो प्रोडक्ट्स बनाने के लिए क्रूड, पाम ऑयल, इन सब की जरूरत पड़ती है। तो इन सब के पिछले साल के मुकाबले जैसे क्रूड का प्राइस 60 परसेंट बढ़ गया है, पाम ऑयल का 60 परसेंट बढ़ गया है, सोडा ऐश का 30 परसेंट बढ़ गया है, तो ये सब जब प्राइस जब बढ़ रहे हैं तो डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ रहा है कौन, जो प्रोड्यूस कर रहा है, प्रोड्यूसर को। बाद में आपके ऊपर वो पास ऑन करते हैं कि नहीं वो दूसरी बात है, लेकिन उनको पहले कोई चीज बनाने में आ, आ, समझ लीजिए कुछ एक्स रुपीस का खर्चा पड़ता था, तो इस बार और ज्यादा खर्चा पड़ रहा है, तो ये एक चीज है। लेकिन कंपनी सेविंग भी कर रही है, प्रीमियमाइजेशन भी कर रही है, तो वो सब चीजें हैं, लेकिन इन्फ्लेशन का उनको डायरेक्ट इंपैक्ट है और उसकी वजह से उन्होंने भी दाम बढ़ाए हुए हैं, लेकिन इतने भी दाम बढ़ाए नहीं है क्योंकि बहुत ज्यादा भी अगर चीजों के दाम बढ़ा देंगे तो फिर लोग खरीदना भी थोड़ा कम कर देंगे, वॉल्यूम इंपैक्ट हो जाएगा। तो इसीलिए वो जो 20 बेसिस पॉइंट का आपको नेगेटिव दिख रहा है वो इसीलिए दिख रहा है। बाकी मार्जिन 24.8 परसेंट हेल्दी रहे हैं और मार्केट शेयर पूरे डेकेड में उन्होंने गेन किए हैं। अगली चीज इन्फ्लेशन पर ही फोकस रहेगा। इन्फ्लेशन ऑलरेडी आरबीआई का जो थ्रेशोल्ड है उससे ज्यादा हो चुका है, तो और वो चीज हम आप खुद देख पा रहे हैं चीजों के दाम किस हिसाब से बढ़ रहे हैं, इसके बारे में मैंने बताया। इनपुट कॉस्ट जो है ऑलरेडी उनके बढ़ चुके हैं। हाउस होल्ड जो हैं आप हम जो भी, तो हम लोग ऑलरेडी यहाँ पर और महंगाई एंटिसिपेट कर रहे हैं, तो एंटिसिपेट कर रहे हैं तो सीधा असर जो पड़ेगा वो वॉल्यूम्स पर पड़ेगा। और ये चीज डेटा के द्वारा भी आ रही है। ये नीलसन का डेटा है जहां पर बिल्कुल बताया जा रहा है पिछले तीन महीनों में जो वैल्यू ऑफ गुड्स जो है उनका ग्रोथ नहीं हुआ है। यहां तक कि पिछले तीन महीनों में वॉल्यूम ऑफ द गुड्स जो है वो भी आप देख सकते हैं नेगेटिव हुए हैं। नेगेटिव से मेरा मतलब है डी ग्रोथ हुए हैं। तो इसीलिए एफएमसीजी कंपनीज, ये मैं कहूंगा HUL के लिए नहीं, जो दूसरी भी कंपनियां हैं वहां पर ये बड़ा चैलेंज होने वाला है। पहला इन्फ्लेशन, जो चीजें वो बना रहे हैं वो खुद महंगी हो रही है, और दूसरी चीज है इन्फ्लेशन, हमारे आपके घरों में भी महंगाई है, तो हम जो चीजें कंज्यूम करते हैं वो भी थोड़ा सा कम करेंगे। तो ये एक चीज है जो वॉल्यूम्स में भी इफेक्ट करेगा और वैल्यू में भी इफेक्ट करेगा, जो कि पिछले तीन महीनों का भी डेटा बता रहा है। तो ये एक चीज है, ट्रांजिटरी है या नहीं बोल पाना मुश्किल है, बट इन्फ्लेशन एक बड़ी थीम है और HUL अभी फिलहाल इस चीज से स्ट्रगल करता हुआ दिखाई दे रहा है। बाकी नतीजे स्ट्रांग है, एक लंबा इतिहास है HUL का, इससे पहले भी ऐसी साइकिल्स उन्होंने देखी हुई है, लेकिन इस साइकिल में अगर मार्केट में अगर स्टॉक में करेक्शन आता है तो क्या ये अपॉर्चुनिटी होगी या नहीं, जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बट फिलहाल मार्जिन्स थोड़े कम है और फ्यूचर में भी थोड़े मार्जिन्स या फिर मैं कहूं कि जो, जो बिजनेस को लेकर जो ग्रोथ है थोड़ा कम होने की उम्मीद है, क्योंकि ऑलरेडी जो एफएमसीजी मार्केट ही जो है वो ग्रोथ नहीं कर पा रही है। तो ये सब कुछ चीजें हैं। तो एक अच्छे नतीजे आए हैं, लेकिन मार्केट्स देखें तो न्यूट्रल ग्रोथ है, तो उस हिसाब से आप रिजल्ट्स को देख सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much दोस्तों, धन्यवाद।